जे भी, सम्मेक न्यूज लेविचे या विशेज बत्मी पत्रा मते भी वीजे निलेंगे कर आपता स्वागत करतो पहुयात, अच्छा सम्मे गड़ा मुड़ी फिनिक्स मल्टी स्पेशालिटी हस्फिटर एंड क्रिटिकल केर सेंटर श्वाजिनगर नांदेड अभी अभी, अन्वर खादरी सहाब ने आपको एक खिस्सा सुनाया दो मेंड़कों का एक मेंड़क जो कूटकर उपर आजाता है वो मेंड़क मैं हूँ इसलिए मैं हूँ कि मन्जिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंकों से कुछ नहीं होता हासलों से उड़ान होती है मेरे भाईयों आज से खरीब एक मेहना भर पहले जब हम इस कश्मकश में थे कि एलिक्शन लड़े ना लड़े और अंगबाद शेहर के ऐसे बहुत सारे मेंड़क थे जो कहते थे तुम वहीं रहो नहीं आ सकते लेकिन उन्हें नहीं पता था कि जो मेंड़क पानी में गिरा है उस मेंड़क का नाम इम्तियास जलील है बहुत बातें की गई हमें भी ऐसा लगा कि क्या ये मुम्किन होगा कहीं न कहीं हम भी इस कश्मकश में थे लेकिन एक बात मैं पूरे यखीन और पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो मनजर मैंने 2014 के अंदर इस शहर के अंदर देखा था जो मनजर मैंने यहां की नाजवानों के बीच में देखा था जो जजबा और जो जोच देखा था जो बुज़गों की दुआएं देखी थी मैंने कहा कि 2014 के अंदर लोग मुझे जानते नहीं थे इसके बावजूद भी जे शिद्द से उन लोगों ने मेरे लिए अबादत की थी दुआएं मांगी थी जो नावजावान मुझे पैचानते थे नहीं वो लोगों का जोश देखते ही बनता था मैंने कहा कि अगर ये 2014 के अंदर मुमकिन था तो इन्शालला 2019 के अंदर भी यखिनन ये मुमकिन होगा और ये इसलिए मुमकिन होगा मेरे भाईों जब लोग ये कहते थे कि हमने करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो मेरी सोच ये थी कि मन्जिल मिले ना मिले ये तो मुखदर की बात है मन्जिल मिले ना मिले ये तो मुखदर की बात है पर तुम कोशिश भी ना करो ये गलत बात है हम कोशिश करने के लिए उतरे थे मैदान में हम सोचते थे कि हमारी कोशिश कामियाब होगी या नहीं होगी लेकिन महज एकार दस दिन गुजरे है अब वो कोशिश नहीं है हमारा उस कोशिश अब एक यखीन में बदल गया है कि तेनीस मैं को दोबारा इस जमीन के उपर हरा रंग से हम लोग होली खेलेंगे हरे रंग में डूबेंगे नीले रंग में हम डूबेंगे क्योंकि आज हम अलग अलग छोटे छोटे गाओं में जब जाते है मैं पिछले कुछ दिनों से कन्नार गंगापूर वैजापूर छोटे छोटे से गाओं में हम जा रहे है ऐसे कजबों में हम जा रहे है ऐसे इलाखों के अंदर जा रहे कुछ दिन पहले गंगापूर के एक छोटे से कजबे में ने गया धगे सहाब महस पचीस घरों की एक बस्ती थी और पूरे के पूरे पर्दे सहाब दलितों की बस्ती थी सुबह आठ साड़े आठ का वक्त था एक बज़र्ग महिला सामने से आ रही थी दलित समाज की थी मैंने उससे पूछा कि ताई या वेरी मत कुनाला देनार वो मेरी तरफ देखी और उसने कहा कि या वेरी मी मत वन्चित बहुजन आगारी चेवे जली भाया है नत्यान देनार मी जस महिला को मेरा नाम नहीं पता जस महिला को मेरा चेहरा नहीं पता लेकिन बारा सहाव अमबेकर जी ने उनके समाज को आदेश दिया है कि इस बार कुछ नहीं देखना तुम्हारा वोट सिर्फ पतंग के ओपर पढ़ना तो उनके लिए एक आदेश हो गया और वो आग बन करके पतंग के लिए आज पूरी जद्दो जहद कर रहे है आज पुरा दलिट समाज पुरा बहुजन समाज एक ताखक के साथ खड़ा है तो वही मेरे खौम के एक आट दस मेंड़ा का शहर भर में घूम रहे है और गनित समझा रहे है गनित समझा रहे है इतने वोट इसके उतने वोट इसके आएगा क्या ये वो लोग है जो 2014 में जब मैं खड़ा हुआ था एलेक्शन में तो मुझे बुलाते थे और कहते थे कि इम्तियास भाई इतना अच्छा करियर है पत्रकार है जर्नलिस्ट है क्यों छोड़ कर आ रहे है मुझे मायूस करते थे और ये कहते थे कि ये खौम पे भरोसा नहीं करना ये खौम कभी एक प्लाटफॉम पे आई ही नहीं सकती है ये ही मेंदकों मेंसे कुछ मेंदक थे जो कहते थे कि सहाब इस खौम को हम बिर्यानी के अंदर खरीदते है लेकिन सोचिए लेकिन सोचिए इस इम्तियास जलील का अपने रब के ओपर कितना यकीन था हम लोगों से ये कहते थे कि जीत और हार का जो भी फैसला होगा हम अपने रब पर छोड़ेंगे हम महनत करेंगे शिद्दत के साथ हम महनत करेंगे मुझसे कहते थे कि अगर हसाद अवेसी सहाब भी आ जाए और अंगाबाद को और अगर डो टू डोर कैंपेंग भी कर ले घर घर जाए और वोट मांगे आपके लिए तो इम्तियास भाई आठ दस हजार से ज़्यादा वोट आप ले नहीं पाएंगे एक सहाब ने तो कहा भाई टिकेट फार्म भरने से पहले हम को पूछ लेना था हम पिछले 35-40 सालों से और अगरबाद की सियासत हम करवाते है कौन आमदार बनेगा कौन खासदार बनेगा यह हम तै करते हैं आप अचानक पूना से आते हैं और कहते हैं कि मैं आमदार बनूँगा आपको मालूम है यह वो लोग थे जो मुझे से कहते थे कि आठ दस हजार वोट मिलेंगे मैं भी शुरुआत में सोचता था लेकिन जैसे जैसे हमने मेहनत करना शुरू किया तो मेरा यखीन बरता गया और इतना यखीन पुखता हो गया एक ऐसा मनजर हमने इस शहर के अंदर देखा कि लोग आते थे देखने के लिए कि कौन ये शक्स है जो पुना से आता है और ये कहता है कि मैं अंदर बनूँगा महस बाइस दिन पहले वो भी दोस्तों आप लोगों के उस मेहनत को आप लोगों के उस जजबे को उस जोश को मैं सलाम करता हूँ कि हमने क्या किया तो हमने सिर्फ मुत्त क्या हुए एक प्लाटफizen के उपर क्या आए एक ताख़त हमने क्या दिखाई कि सत्ताई सालों तक आपके इस इस इलाखे का आहमदार शिफ सेना का हुआ करता था हमने जरा सियाहत क्या ली एक अंगडाई के ली 27 सालों के बाद शिफ सेना के उस जंडे को उखाड फेका और हमारे हरे जंडे को हमने लहराया और अगर ये मुम्किन हुआ तो ये सिर्फ आप लोगों की वज़े से मुम्किन हुआ और आज हम को लोग ये कहते है कि एमपी का इलेक्शन बहुत बढ़ा होता है बहुत ताखत लगानी पड़ेगी मुझे अलग अलग ताखतों के बारे में बताया जाता है अलग अलग ताखतों के बारे में मुझे डराया जाता है और मैं उनसे यही कहता हूँ ताकतें तुम्हारी कुछ भी हो हमारी ताकत तो हमारा खुदा है मेरे भाई ताकतें तुम्हारी हो पर खुदा हमारा है यही यखीन के उपर हम इस मैदान में उत्रे है और आपको मैं यखीन दिनाना चाहता हूँ कि जो पिसले चार छे दिन के अंदर एक माहूल बद्रा है मैं जब कन्नड गया पहली बार तो मुझे ऐसा लगा कि यहां पर थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी मैं महस चार दिन के बार तब दोबारा उसी शहर के अंदर गया तो मैंने देखा कि खुदा भी कैसे कैसे करिश्मे करता है कैसे कैसे दिलों को फेरता है दोबारा जब गया तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि अब मैं कन्नर को दोबारा आऊ ना आऊ पूरा कन्नर मेरे साथ इंशालला खड़े रह रहता दोस्तों हमारा काम क्या है हम लोगों को पिछले सतर सालों से क्या किया जा रहा है यही गनित के अंदर उलजाया जा रहा है यही बाते समझाई जा रही है कि नहीं होता है और कौन लोग समझा रहे है जो यही कहते थे कि आठ हजार मिलेंगे दस हजार मिलेंगे अरे खाम एक ताख़त बनकर खड़ी रही तो साथ हजार वोट हमने हासिल किये और बीस हजार की लीड से हम चुनकर आए उस वक्त ये सचाई है कि उस वक्त मजलिस इतिहाद अलमस्लमीन को महस मुसलमानों के वोट मिले थे क्योंकि दलिद भाई उन्हें ये पता नहीं था कि हैदराबाद की कौन सी जमात हैं उन्हें नाम भी बराबर से लेना आता नहीं था धगे साहब सही है ना मजलिस इतिहाद अलमस्लमीन धगे साहब स्टेज पर चड़ने से पहले याद करते थे मजलिस इतिहाद अलमस्लमीन लेकिन जब कॉर्परेशन का इलेक्शन आया तो हमने हमारे दलिद भाईयों के अंदर एक विश्वास जताया एक ऐसा यखीन पैदा किया कि हम कोई दूसरी राजने तेक पार्टियों की तरह नहीं है अगर हम तुम्हें टिकेट देते है तो जिता कर लाने की जिम्मेदारी भी हम उठाते है उसके बाद आज बड़ा सहाब अम्बेकर जी अवैसी सहाब ने जो एक एलाइंस किया है वो एलाइंस यखीनां उन राजने तेक पार्टियों का सरदर्द बन चुकी है वो गड़ बंदन उन राजने तिक पार्टियों के लिए एक ऐसा सरदर्द बन चुका है जो ये समझते थे कि मुसल्मानों के वोट तो हमारी जागीर है जो ये समझते थे कि दलितों का वोट खरीदना कोई मुश्किल बात नहीं है यही करते आए थे आज अलग अलग ऐसे समाच अलग अलग ऐसे समाच जिने वंचिप बहुजनागारी के नाम के ओउपर हमने तिकेट दिया है बारा सहाब ने तिकेट दिया है आज अगर आप ये समझ रहे है कि हम सिर्फ मुसल्मान वोटों की बात कर रहे तो हमें फखर होता है जब इस शहर का मराठा समाच का एक संगर्टन हमारे पास आता है और ये कहता है कि अम्तियास भाई हमें ना कॉंग्रेस के साथ जाना है ना भाजब ना सेना के साथ जाना है इस बार हम तै करें है कि हम इम्तियास जलील आप के साथ जाना चाहते है आज धंगर समाच के खरीब एक लाग साथ हजार वोट इस शहर के अंदर है धंगर समाच के लोग पूरे हमारे साथ आए कली उनका एक बड़ा डेलिगेशन मेरे घर पर आया और उन्होंने कहा कि हम अलग अलग पार्टियों से जुड़े थे कोई भाजब में था कोई सेना में था कोई राश्टरवादी में था कोई कांगरेस में था लेकिन हमें इस बात का एसास हुआ कि जो मुसल्मानों और दलितों के साथ होता आ रहा है सतर सालों से कि बस तुमारा काम वोट दो वोट दो वोट दो सत्ता में जाकर वो बैठेंगे इसलिए धंगर समाच के लोगों ने भी हमारे पास आए और लिखित के अंदर ये दिया और उन्होंने कहा कि इम्त्याज वाई एक रुप्या भी हम आपसे नहीं लेंगे हमारी गारी लगाएंगे हमारा स्टेज लगाएंगे आपके लिए हम सिर्फ प्रचार करने का काम करेंगे क्योंकि हम चाते है कि इस शहर के अंदर परिवर्तन हो और आप हमारे खासदार बने मेरे भाईयों यह हम को सोचना चाहिए हमने पिछली बार क्या किया था हमने कुछ नहीं सोचा था हम सिर्फ अपना वोट डालने के लिए गए थे हमने लोगों से यह कहा था कि सिर्फ अपना वोट डालो आज दोस्तों जब मैं अपनी मन्जिल इतनी खरीग पाता हूँ तो मुझे और एक बात का यखीन हो जाता है जिस तरह S.M.E. अलेक्शन के दौरान महज 22 दिन पहले अगर एक महले का कॉर्परेटर बनना है तो छेछे महने एक एक साल दो दो साल महनत करनी पड़ती है तब जाकर कॉर्परेटर बनता है और एक शक्स 22 दिन पहले आता है और आमदार बनने के बात करता है तो मैं उस वक्त भी लोगों से एक बात कही थी और आज भी उस बात को दोरा रहा हूँ अगर मेरी नियत साफ है तो इंशालला अल्ला रास्ते जरूर बनाएगा जरूर बनाएगा और हर रोज हम देख रहे हैं कि कैसे रास्ते बनते जा रहे हैं ऐसे ऐसे रास्ते बनते जा रहे हैं कि आज अलग अलग पाटियों के नेता यहां पर भी स्टेज सजेंगे यहां पर भी अलग अलग पाटियों के लोग आएंगे बाते करेंगे मैं आप लोगों में से एक बात कहना चाहता हूँ अगर कॉंग्रेस का स्टेज इस जगे पर सजा या राश्चवादी के कोई नेता आए तो उन्हें सुने जरूर आप मुझे बड़ा खराब लगा जब किसी इलाखे से वहां पर एक कैंडिडेट का जलसा नहीं हुआ यह सियासत है डिमोक्रेसी है हर पार्टी को इलेक्शन लगना है कोई हारेगा कोई जीतेगा लेकिन आपको उन्हें सुनना है इसी लिए मैं आख से कहता हूँ कि जितनी लोग जितने लोग आज मुझे सुनने के लिए आए है कल कॉंग्रेस का भी स्टेश यहां पर सजेगा इस से ज्यादा लोग आईए सुनने के लिए उनका भाशन सुनिये लेकिन उनके सुनने के बाद उनसे एक सवाल जरूर करिएगा उट खड़े रहिए और उनसे यह सवाल करिए कि क्या मुसल्मानों का काम सिर्फ वोट देना है क्या आशोग चौहान को कभी यह लगा नही कि जिस खौम का मैं वोट पिछले सतर सालों से लेता आया हूँ क्या शर्थ पवार को यह कभी लगा नहीं कि जिस खौम के बल बुते के उपर मैं अपने आमदार और अपने खासदार चुनता हूँ उनसे यह बात पूछना जरूर मेरे भायों कि क्या वज़ा है कि औरंगाबाद या ऐसे इलाखे महराश्चा के अंदर 48 लोग सभा की सीटें है क्या राश्चवादी को एक भी सीट मुसल्मानों के लिए नजर नहीं आई क्या कॉंग्रेस को ये लगा नहीं कि हम एक ऐसी सीट दे कि जहां से हम मुसल्मान को चुन कर ला सकते है हम आप मिल कर ये सवाल करना चाहिए और अगर आप ये सवाल नहीं करेंगे तो आप अपनी खौम के साथ धोका करेंगे और ये नेता ये कॉंग्रेसी नेता ये समझेंगे कि हमसे तो कोई सवाल करने वाला है ही नहीं जो स्थानिक नेता है इस इलाखे के जो अपने गले के अंदर पंजे का और घरी का मफलर लेकर दोड़ेंगे उनसे एक बात जरूर पूछना कि क्या वज़ा है कि लोग सभा के अंदर पूरे महराश्शा से पिसले कई सालों से एक भी एक अर्टालीस में से एक भी मुस्लिम एमपी ना तो कॉंग्रेस ना तो राश्च्रवादी कॉंग्रेस जिता पाई है जिताएगी कैसा अगर वो टिकिट ही नहीं देती है उनके नेताँ ने एक बार कहा था कि अगर हम मुसल्मानों को टिकिट देते है तो मुसल्मान तो उन्हें वोट दे देता है लेकिन दूसरे जात के दूसरे ध्रम के लोग कोई मुसल्मान को वोट देना नहीं चाहता अगर यही बात है तो हम किस बुनियाद के उपर इस सेकुलिरिजम के ढूंग इस सेकुलिरिजम के नाम के उपर हम अपनी खौम का सौदा करते रहे और आपको तमाम यहां पर मौजूद लोगों को शर्मानी चाहिए मुझे शर्माती है कि आज लोग सभा के अंदर जहां हमारे मजब के तालुख से अफ़ैसले लिए जा रहे है हमारे शर्यत के खानून को बदलने के फैसले कोई महान अगर बालिका या कट-कट गेट के चौरा है पर नहीं लिए जा रहे लोग सभा के अंदर लिए जा रहे है और लोग सभा के अंदर अगर हमारी आवाज ही नहीं है कोई हमें विरोध करने वाला ही नहीं है और सिर्फ महराश्चा की बात नहीं कर रहा हूँ शर्म मुझे इसलिए आती है कि एक भी मुस्लिम एंपी महराश्चा से नहीं एक भी मुस्लिम एंपी कुजराच से नहीं एक भी मुस्लिम एंपी राजस्तान से नहीं एक भी मुस्लिम एंपी मध्यप्रदेश से नहीं एक भी मुस्लिम एंपी करनातक से नहीं एक भी मुस् दर्मानी चाहिए अगर हम यही सोचते रहे कि नहीं यह सेकुलर जमाते हैं अगर इम्तियाज जलील खड़े रहा एलेक्शन में मजलिस अगर खड़े रही तो शिफ सेना जीत करा जाएगी यही ग्यान बढ़ा पराया जा रहा ना आपको यही बताया जा रहा ना कि इम्तिया जलील खड़े रहे तो सेना जीत जाएगी यही बताया जा रहा है पिछले बीस सालों में पिछले बीस सालों में जब चंदरकांट खेरे शिफ सेना का इस शहर का खासदार बनते आ रहा है चार टॉन से मजलिस ने तो एक बार भी ऐलेक्शन नहीं लड़ी इन बीस सालों के बन्चित बहुजना गारी तो इन बीस सालों के अंदर वजूद में ही नहीं थी हम एलेक्शन ही नहीं लड़े अगर हमने एलेक्शन नहीं लड़े तो किसमे मुखाबला किया शिफ सेना भाजब का तो वही कॉंग्रेस ने लड़ी वही राश्रवादी ने लड़ी ये दो अनों पार्टिया मिलकर लड़ते रहे पिसले बीस सालों से लड़ते रहे हमने भी अपना वोट किसको दिया आप खुद ये मानेंगे मैं खुद अपना वोट कॉंग्रेस को देता आया ताके वो लोग सेना को हरा सके भाजब को हरा सके बीस साल दिये हमने बीस साल 20 साल तुमने पूरी ताखत लगाए लेकिन नतीजा क्या हुआ पूरी ताखत लगाने के बावजूद भी तुम सेना को औरंगाबाद में पचाड नहीं सके हमने 20 साल तुमको दिये तुमने अपनी ताखत दिखा दिये कि तुमारी ताखत इस शहर के अंदर है नहीं कि तुम इन फिर्खा परस ताखतों को हरा सके 20 साल के बाद अब एक मौका हमको दो हम दिखाएंगे सेना को कैसा पचाड़ा जाता है शहर के अंदर एक बार हमने पचाड़े है इन्शालला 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 दूसरी बार भी पचाड़ेंगे हम उन्हें दोस्तों ये सीट महज कारेंगाबाद की लोगसवा की सीट है ऐसा नहीं है ये सीट महज यहां के मुसल्मानों के लिए एक नाग की बात हो गई है एक इसज़त की बात हो गई है आज इस सीट के उपर नजाने दुनिया के ऐसे कितने मुसल्मान नजर लगाए हुए है आपको हैरानी होगी कि कुछ दिन पहले मीरट का एक रहने वाला उत्तर प्रदेश मीरट का एक रहने वाला शक्स मुझे मक्य शरीफ से फोन करता है और कहता है कि इंत्यास भाई मैंने गूगल से आपका नंबर निकाला टेली फोन नंबर जब आपका टिकेट का चल रहा था तो मैंने शिद्दत से अबादत की थी आज मैं उम्रा करने के लिए आया हूँ मैं काब शरीफ के सामने खड़ा हूँ इम्तियास भाई और आपकी जीत के लिए मैं दूआ कर रहा हूँ दोस्तों उस जजबे को देखिए कि कैसा एक अंजान आदमी जिसका कोई लेना देना नहीं जो मुझे जानता नहीं जो मुझे पैचानता नहीं वो सिर्फ इस लिए दूआ कर रहा है कि हमारी अपनी भी ख्यादत जिन्दा हो हमारी अपनी भी ख्यादत पार्लिमेंट के अंदर पहुँचे मैंने बाड़ा सहाब अंबेटकर जी से दो दिन पहले कहा कि बाड़ा सहाब जब फार्म भरने गए तो आप इतना बड़ा जूलूस लेकर गए ये तो तै हो गया है कि असद अवेसी सहाब के साथ बाड़ा सहाब आप भी लोगसभा में जाने वाले है ये तो तै हो गया है लेकिन मैंने बाड़ा साथ से कहा कि ना बाड़ा साथ आप अकेले नहीं जा रहें आपके पीछे पीछे मैं भी आ रहा हूँ इंशालला और हम जाएंगे मेरे भाईयों मैं सिर्फ आप लोगों से इतनी इलतिजा करने के लिए आया हूँ तमाम नوجوانों से तमाम बुजर्गों से देखिए महर्स 28 दिन का वक्त हमें मिला है 900 पोलिंग भूत है सौवों से ऐसे गाओं है खजबे है इलाखे है हम अगर दिन और राद भी अगर पूरी कोशिश कर ले कि उन गाओं में जाएं उन कजबों में जाए उन बस्यों में जाए दिन और रात करने के बावजूद भी ये मुम्किन नहीं होगा इसलिए मैं यहाँ पर मौजूद कटकट गेट के तमाम वो ग्यूर मुसल्मानों से तमाम नوجवानों से यह अपील करना चाहूंगा किसी का नाम रफीख है किसी का खील है किसी का शकील है कोई चाउश है कोई पठान है कोई सेद है कोई शेख है तेवीस तारीख तक अपना नाम बदलो मेरे भाई हर एक ने अपना नाम तेवीस तारीख तक इंतियास जलील रख लो तब हम जाकर अपनी मन्जिल हासिल कर सकेंगे लोगों से ये कहो अगर कोई कहा एलेक्शन के वक्त में लोग बड़े अकड़ते रहते है यार एलेक्शन में खड़ा रहा अपने पास तो आया भी नहीं एक साहब ने कहा क्या बोस अभी MP बने नहीं सलाम करें हमने जवाब भी नहीं दिये बोस मैं बहुत देखा नहीं नो बोस मैंने देखा तो बराबर करूँ आना क्योंकि सलाम तो खुदा को पहुंचता ना भाई लेकिन मामला बड़ा पेचीदा होता है एक साहब ने तो बोल दिये भाई अपने घर में एक पार्टी है वो पार्टी में आना पोड़िंगा ने तो अपन वोट नहीं देने वाले अब मैं उनको समझा रहा है मेरे भाई मैं गंगापूर में हो अपने को ने मालू अपने घर में चौदा वोट है आना पोड़िंगा भाई अब मैं ये दूवी धा में कि गंगापूर जाओं या चौदा हिसाब लगा ले रहा है चौदा खैर अल्ला उस बंदे को तोफीग दे उसको मना लिया और वो मान लिया मैं बला जीत के आओंगा इंशालला तेरे घर पे जरूर आओंगा और पार्टी खाओंगा और एंपी बन के आओंगा तो पार्टी खाने का अलग मज़ा रहेगा बस मेरे भाईयों आप लोगों से मैं सिर्फ इतनी इलतिजा करने के लिया आया हूँ कि हमारे जितने भी बजर्ग लोग है नौजवान लोग है आप लोगों को ये इलेक्शन अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये इम्तियास जलील का इलेक्शन है और इम्तियास जलील इसे लड़ेगा और इम्तियास जलील इसे जीतेगा तो ये गलत है ये इलेक्शन आप लोगों का भी है मेरे भायों अगले कुछ दिनों तक हमें महनत करने का है और उन लोगों की फिकर नहीं करने का है जो चाय के ओपर चर्चा करते हुए सारा ग्यान बाढ़ते है कि यार ये कैसा होगा होगा बोलना तू फिकर मत कर इंशालला होगा तू तेरा वोट डाल और पतंगे ओपर डाल सब होने वाला है आइसे लोगों से ज्यादा ग्यान मत करिएगा एक नरेंदर मोदी है जो चाय के ओपर चर्चा करते है और पूरा कट-कट गेड तो आक्चल में चाय पर चर्चा हमारे ओपर करता है उसके अधर यार इंत्याज भाई इंत्याज भाई इंत्याज भाई आएंगा किया इसको कित्ते मिलेंगे उसको कित्ते मिलेंगे एक बात मैं यखीन के साथ कहता हूँ आज रात में सोते वक्त एक मिनट के लिए अपनी आँख बन करना और ये तसवर करना तेवीस में का वो मनजर जब नतीजे आएंगे वो मनजर को याद करना कि जब 2014 का नतीजा निकल रहा था गवर्मेंट कॉलेज के सामने नौजवानों के सरों का समंदर हम देख रहे थे रिजल्ट निकलने से पहले ही सलीम सहरा सहाब ने दो टैंकर मंगा लिये थे हरे रंग का कट कट गेट के उपर वो मनजर ये भी सोचना कि आज अगर हम ये सीट अगर हम निकालते है तो हम एक यखीन पैदा करेंगे एक ऐसा यखीन पैदा करेंगे कि आज इस मुल्क की सियासत बदल जाएगी कि अगर हम ये कहेंगे कि अगर मुसल्मान दलित और बहुजन एक प्लाटफॉर्म के उपर आ सकता है तो हम लोग पूरी सियासत बदल सकते है मुझे मालूम है अगले कुछ दिनों के अंदर बहुत सारी साजिशें रची जा रही है और ये जो प्यादे आ रहे हैं ना आपके पास मेंडा का तुम वही रहो नहीं निकल सकते मर जाएंगे दुई रहो वही रहो बोलने वाले बहुत आएंगे सुना है आभी रहे है रात में आते हैं और आपको बताते है कि वही रहो वही रहो ये असल में अपने उस पर नहीं आ रहे है पेट्रोल कोई और दाल रहा है उनके गाडियों में पेट्रोल कोई और दाल रहा है और बोर्ड रहा है कि जाओ अपनी बस्तियों के अंदर और मायूसी फैला दो बताओ उनको गनित बताओ अगले कुछ दिनों के अंदर बारतिय जनता पादिया आपको मालूम है एक कैंडिडेट को कितना पैसा दे रही है चाहे वो उनका कैंडिडेट हो या उनका इलाइंस पार्टनर का यानि कि शिर्सेना का हो एक एक कैंडिडेट को इलेक्शन लडने के लिए पंदरा पंदरा करोर रुपिये दिये जा रहे है कांग्रेस के हर कैंडिडेट को अपनी पार्टी दस-दस करोर रुपया दे रही है हर एक को मालूम है कि अलेक्शन अपने को किसी भी हालत के अंदर जीतना है दोस्तों आपके पास भी आएंगे आपके बस्तियों में गल्यों में आएंगे एक एक वोट की खीमत पै की जाएगी एक वोट की खीमत कितनी होगी पांसो देंगे हजार रुपये देंगे दो हजार रुपये देंगे इस से ज्यादा एक वोट की खीमत नहीं मिलेगी वो पैसा अगर आपके पास आए तो इस पैसे की तरफ देखना और ये कहना कि अगर मंडी में गए तो कुटे और बिल्यों के बच्छे तो बाजारों में मिलते है शेर के बच्छे बाजारों में खरीदे नहीं जाते है और मेरे ये नौजवान ये वो शेर है जो इन्शालला तेवीस एपरिल को एक ऐसा नमूना पेश करेंगे के पूरा हिंदुस्तान देखेगा और तेवीस में को जब नतीजे आएंगे तब वो मन्ज़र हम याद करेंगे और एक तारीख दर्च कराएंगे कि चालीस साल के बाद उन्नीस सो असी में उन्नीस सो असी में इस शहर से आखरी मुस्लिम M.P.E. एलेक्ट हुआ था खाजी सलीम सहाब मरूम खाजी सलीम सहाब मुस्Will mock शालीस साल हो गए लोगों के अंदर मायुसी ऐसा नहीं होता, जीती नहीं सकते आहीं नहीं सकते इंशाल्ला आपको ये दिखा देंगे कि हर मेंडक औूबने वाली नहीं रहती है एक मेंड़क इंशालला कूत कर आएगी और आपको दिखाएगी इसी लिए लगे रहे अपने कामों पर जाते जाते बस जोड़तार ऐसा नारा लगाएए नारे तक्बीर नारे तक्बीर बहुत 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 शुकुरिया वा आख़र दावान वा अल्हंदुल्ला है पाहत रहा समयक न्यूस लाइव बात में पाहने है साथे यूट्यूब पर सब्क्राइब करा